नमस्कार, मैं doctor Amit Karkare Bach flower therapy के इस सातवें सत्र में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज तक छह सत्रों में हमने आठ remedies देखे हैं और उसके साथ हमने रैशनल थिंकिंग पे भी कुछ चर्चा की थी और कुल कुछ प्रैक्टिकल चीज़ों पे लास्ट सेशन में हमने चर्चा की थी। सिर्फ दवाइयाँ डिस्कस करने से कुछ नहीं होगा, वो दवाइयाँ सिलेक्ट कैसे करते हैं, कैसे देते हैं, क्या-क्या करना है, ये जो हमारे मन में जो विचार या फिर प्रश्न उठ रहे हैं, जो आप गूगल फॉर्म की तरीके से या फिर उस मेथड से आप मुझ तक पहुंचा रहे हैं, उस पर भी विचार होना ज़्यादा ज़रूरी है। तो मुझे ऐसे लगा कि और नई कुछ रेमेडी सीखने से भी पहले उनमें से कुछ क्वेश्चंस को के ऊपर चर्चा हो जाए, और इसलिए ये आज का जो टॉपिक है कि दवाइयों तक पहुंचने के कौन-कौन से तरीके हैं। So how to select a remedy या फिर how to select a combination, क्योंकि कोई बार ऐसा होता है कि हम जब पेशेंट देखते हैं या फिर खुद के हमारे अपने खुद के लिए जब हम दवाई सिलेक्ट करते हैं तो 10 15 5 remedies आते हैं हमारे मन में, लेकिन वो पाँच रेमेडी, चार remedies, तीन remedies या फिर इन तक कैसे पहुंचा जाए, कौन से चीज़ों को ज़्यादा महत्व देना चाहिए, ऐसे कोई मेथड्स है अलग-अलग कि जिसको जिसको यूज़ करते हुए हम इन दवाइयों तक पहुंच सकते हैं, इन पे आज बात करेंगे। ये बात करना इसलिए मुझे ज़रूरी लगा क्योंकि गूगल फॉर्म में एक क्वेश्चन है कि आप कितना जानते हैं दवाइयों को या फिर पुष्प औषधि या फिर Bach flower थेरेपी को। सो, कुछ लोगों ने लिखा है हम ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रहे हैं लेकिन थोड़ा बहुत और आपसे जानना है इसलिए हम यहाँ आए हैं। कुछ लोगों ने लिखा है कि बिल्कुल नहीं जानते, ये आपसे ही सुना इसलिए पहली बार ही सुना, लेकिन काफ़ी दिनों से ऐसे विचार था कि सीखे इसलिए आए हैं। लेकिन 50% से भी ज़्यादा लोगों ने ये लिखा है कि हमने कुछ कोर्स किया है, हमने पढ़े भी हैं दवाइयाँ, हमने कुछ देखे भी देखे हैं, लेकिन इतना सक्सेस नहीं मिला और इतना कॉन्फिडेंस नहीं है। हमने सीखा है लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं है। So we feel lost to find the correct remedy. तो इसलिए ये हमारा मूल उद्देश्य है इस सेशंस को अटेंड करने का। सो, दवाइयाँ सिखाना, remedies डिस्कस करना, ये एक पर्पस है इस सेशंस का, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस देना ये मुझे लगता है ज़्यादा अहम बात है।
ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात यही है कि दवाइयाँ तो मालूम रहती है हमें, लेकिन उनको इस्तेमाल करने का जो कॉन्फिडेंस चाहिए वो अगर मैं आपको दे सकता हूँ तो वो मेरी पहली प्रायोरिटी रहेगी आपको वो देना, और वही मेरा प्राइमरी फोकस है इस सेशंस का। इसीलिए आपको शायद ऐसे लगेगा कि अरे यार ये आ, बिल्कुल रेमेडी तो डिस्कस ही नहीं हुई इस बार, तो इट्स ओके, हम स्लो जाएंगे लेकिन पूरा सब समझ के आगे जाएंगे। तो आज का सवाल ये है कि दवाइयाँ कैसे सिलेक्ट करते हैं। इंडियन फिलोसॉफी में ऐसे दिया है कि भगवान के, भगवान को मिलने के अलग-अलग तरीके हैं। आप पूरी भक्ति कीजिए, वहाँ से भी आप पहुँच सकते हैं, जैसे मीरा जी ने किया कि पूरी भक्ति की तो उनको भगवान मिल गए। और कुछ कर्म योग भी है कि आप अपने जो दिए हुए काम है वो ठीक से करते रहिए, फिर भी भगवान आपको मिल जाएंगे। उनके लिए रोज भगवान को फूल चढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है। फूल चढ़ा है रोज तो भी मिल जाएंगे, काम अपना जो दिया है वो ठीक से किया तो भी भगवान मिल जाएंगे, काम को ही भगवान माना तो भी भगवान मिल जाएंगे। सो भगवान अपने मन में है, जैसे चाहिए वैसे आप उनको ढूंढो, वो आपको मिल जाएंगे, लेकिन दिल से ढूंढो, दिल से काम करो, आपको भगवान मिल जाएंगे। ये थोड़ा सा फिलोसॉफी हो गया, थोड़ा सा रिलीजन वाला बात हो गई। और एक, एक उदाहरण देता हूं मैं आपको। मैं कहीं रह रहा हूँ पूना में, और मुझे पूना के बिल्कुल एक 10-15 किलोमीटर दूर कहीं रेस्टोरेंट में जाना है, या फिर किसी से मिलने जाना है, या फिर किसी कॉलेज में जाना है। तो मैं गूगल मैप पे देखता हूँ कि कौन-कौन से मार्ग है, कौन-कौन से रास्ते हैं जो मुझे अभी वहाँ ले जा सकते हैं। तो वो मुझे बताता है कि या इस मार्ग से जाओगे तो शायद एक बीच में टोल लगेगा, इस मार्ग से जाओगे तो वो नज़दीक है लेकिन वहाँ पे ट्रैफिक है, इसलिए आपको शायद देर लगेगी। अगर कार है तो ये मार्ग ज़्यादा अच्छा है, अगर बाइक पे हो तो यहाँ से भी जा सकते हो क्योंकि वो थोड़ा सा छोटा रास्ता है लेकिन बाइक जा सकती है। अगर चलते जाना है तो बिल, बिल्कुल यहाँ से जा सकते हो। सो आप को कितनी, आपके पास कितना समय है, आपके पास कौन सी गाड़ी है, आपके पास आ, आपके क्या आ, उस वक्त आपकी प्रायोरिटी है, उसके अनुसार आप वो मार्ग ढूंढ सकते हो या फिर चूज कर सकते हो। लेकिन गूगल फॉर्म, गूगल मैप जो है, गूगल फॉर्म नहीं, गूगल मैप आपको तीन चार मार्ग दिखाता है, तीन चार अलग-अलग पर्याय आपको देता है, जिनसे, जिन, जिनमें से एक पर्याय आप चूज कर सकते हो। यही आ, होता है Bach flower थेरेपी के रेमेडी सिलेक्शन में भी। कई सारे पर्याय हैं, कई सारे मार्ग हैं, कई सारे रास्ते हैं जो आपको सही रेमेडी की तरफ ले जा सकते हैं। फिर कौन सा चूज करें जो आपको अच्छा लगे, जो आपको इजी लगे, आपके व्यक्तित्व के अनुसार जो आपको लगे कि ये मेरे, मुझे काफ़ी आसान हो जाएगा इससे, इससे जाना, वो आप चूज कीजिए, चूज कीजिए।
सो मार्ग तो काफ़ी है, तो एक उन मार्गों को चुनने में एक एक तरीका है कि अपने आप को अपने आप, अपने व्यक्तित्व को वो को जो काफ़ी उनसे कोइंसाइड होता है वो मार्ग चूज चूज कीजिए। या फिर दूसरा ये हो जाता है कि कई बार किसी पेशेंट में, किसी केस में या फिर किसी व्यक्ति को, को दवाई देते वक्त कोई स्पेसिफिक मार्ग का ही उपयोग करना पड़ता है। सो वो हम पहले मार्ग देखेंगे कौन-कौन से रास्ते हैं, कौन-कौन से मार्ग है वहाँ जाने के, उससे आपको पता चल जाएगा कि कब कौन सा इस्तेमाल करना है। सो एक ओनियन मार्ग है। ओनियन को जैसे अलग-अलग उसके लेयर्स रहते हैं या फिर लोटस के ऐसे लेयर्स रहते हैं। सो ओनियन के जैसे लेयर्स है वैसे कई बार पेशेंट्स के लेयर्स रहते हैं। प्राइमरी एक भावना हमें सामने दिखती है, वो भावना को अगर दवाई देते हैं तो वो भावना रिजॉल्व हो जाती है, उसके पीछे और छिपी हुई और एक भावना उभर के आ जाती है। उन उनको रिजॉल्व की जाए तो और एक अंदर की वाली एकदम बिल्कुल जो बचपन में कुछ हुआ था वो भावनाएँ उभर के आती है कि अब अभी इस, इसकी वजह से ये सब चालू था। उनको अगर दवाई देते हो तो फिर बिल्कुल आप कोर की तरफ पहुँच जाते हो। ये एक मार्ग है कि आप जैसे जैसे लेयर्स आपके सामने खुलते जाएँगे, अंदर के लेयर्स उभर के आ जाएँगे, उनको आप दवाई देते रहिए और आगे जाइए। दूसरा मार्ग है प्राइमरी और सेकेंडरी। हमने लास्ट टाइम ये डिस्कस किया था और ये बार-बार हम डिस्कस करेंगे। जो अ, अभी ऐसे ऐसे हो सकता है कि आपको लगे कि यार ये अ, कुछ अ, समझ में नहीं आ रहा है ये अलग-अलग मार्ग, तो इत्मीनान रखिए कि बार-बार ये डिस्कस हो जाएगा, डोंट वरी। अगर नहीं समझा तो कमेंट्स पे लिख दीजिए, मैं दो तीन सेशंस के बाद फिर से जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं बार-बार ये डिस्कस कर दूँगा। तो एक ओनियन मार्ग हो गया। दूसरा मार्ग प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी और सेकेंडरी का मैं उदाहरण देता हूँ। मैं अगर बॉस हूँ और किसी एम्प्लॉय की तरफ मेरे जो मेरे साथ काम करता है, कोई कलीग है, और मुझे काफ़ी हेट्रेड है उसके लिए क्योंकि कुछ अलग कुछ हो गया था पिछले आ, साल में या फिर पहले, इसलिए मुझे काफ़ी नफरत है उस एम्प्लॉय की तरफ। तो फिर वो एम्प्लॉय कुछ भी करेगा तो मैं उसमें से खामियाँ निकाल लूँगा। वो कुछ भी बोलेगा तो जल्दी मेरा गुस्सा निकल आए जा, जा निकल आएगा, जल्दी मेरा टेम्पर बढ़ जाएगा। सो मैं काफ़ी संभावना है कि मैं ज़्यादा उनको ज़ोर से बात करूँ, ज़ोर से चिल्लाऊँ उन पे। सो ये ज़ोर से चिल्लाने के लिए हम चेरी प्लम देते हैं। ये जो बिल्कुल छोटी-छोटी खामियाँ निकालना है कि कुछ भी करो आप, लेकिन उसमें मैं कुछ ना कुछ क्रिटिसाइज करता रहूँगा, सुपर क्रिटिक, या फिर बार-बार मैं कुछ ना कुछ आपके फॉल्ट्स फाइंड करने की कोशिश करूँगा। इसके लिए हम बीच दवाई देते हैं।
तो मुझे क्या दवाई देनी चाहिए अगर मैं ऐसे कर रहा हूँ? तो बीच और चेरी प्लम अगर आपने एक कॉम्बिनेशन करके दे दिया तो उससे काम हो जाएगा, तो उससे काम हो जाएगा। लेकिन ये क्यों हो रहा है? क्योंकि मुझे नफरत है उस आदमी से, और वो नफरत की वजह से मैं बीच और चेरी प्लम जैसा बर्ताव कर रहा हूँ। सो अगर मैंने उस नफरत के लिए दवाई दे दी जो हॉली है, हॉली अगर मैंने ले लिया तो वो नफरत कम हो गई, तो फिर मैं खामियाँ भी निकालना बंद कर दूंगा, चिल्लाना भी बंद कर दूंगा। सो फिर बीच और चेरी प्लम बिना वो लेते हुए भी सिर्फ हॉली देके वो दोनों जो स्टेट्स है मेरे, उनको मैं कम कर सकता हूँ। सो अगर तीन नहीं, मुझे एक ही दवाई देनी है तो फिर मैं हॉली दूंगा, क्योंकि वो प्राइमरी फीलिंग है जिससे ये सेकेंडरी मेंटल स्टेट्स उभर के आ रहे हैं। समझा? नहीं समझा है तो बात ही है, मैं बार बार आपको समझाता रहूंगा जब तक आपको नहीं समझेगा तब तक। अभी मैंने दो तीन यूज और वर्ड किए कि स्टेट्स और प्राइमरी फीलिंग और सेकेंडरी स्टेट्स, ये हमारा तीसरा मार्ग है। टाइप रेमेडी रहती है और स्टेट रेमेडी रहती है। टाइप रेमेडी का मतलब यह है कि जो अपना व्यक्तित्व है उसके लिए जब हम दवाई देते हैं तो वो टाइप रेमेडी हो गई। जैसे मेरा हॉर्नबीम व्यक्तित्व है, मुझे कोई भी काम करने से पहले पूरी उसकी प्रिपरेशन लगती है और वो प्रिपरेशन में मैं काफ़ी वक्त गुजारता हूँ और उसके बाद कई बार वो काम मैं करता भी नहीं हूँ क्योंकि प्रिपरेशन में ज़्यादा वक्त जाता है। ये हॉर्नबीम वाले लोग हैं जिनको पहले वो टास्क बड़ा लगता है और उसके बाद एक बार शुरू कर दिया तो वो ईजी लगने लगता है। ये हमने बार बार बात की है। कोई रेड चेस्टनट रहता है जिनको अपने घर वाले लोगों के बारे में, रिश्तेदारों के बारे में, फ्रेंड्स के बारे में काफ़ी चिंता और काफ़ी उनको वरी रहती है कि ये इनका कुछ एक्सीडेंट ना हो जाए, मैं नहीं हूँ तो कुछ आ, कुछ गलत ना हो जाए। ये टाइप है, ये व्यक्तित्व के स्वभाव के ये गुण हैं या फिर स्वभाव के दोष हैं। इनके लिए टाइप रेमेडी हम देते हैं। लेकिन कुछ बार हम कुछ स्टेट में हम दवाई देते हैं मेंटल स्टेट के लिए कि जो एक कुछ घंटों के लिए, कुछ दिनों के लिए ही रहती है। अगर कुछ नहीं किया तो भी वो रिजॉल्व हो जाती है। जैसे रॉकरोज हमने पढ़ा था कि वो शॉकिंग या फिर इंटेंस फियर के लिए देते हैं। अभी समझो मैं रास्ते से जा रहा हूँ एक्सप्रेस वे से और मेरे सामने ही कुछ एक्सीडेंट हो गया, तो रात को अगर मुझे काफ़ी वो डर अगर रह रहा है मेरे मन में वो देखने के बाद, तो अगर मैं कुछ भी नहीं करूँ तो भी दो तीन दिनों के बाद वो चला जाएगा। कोई मेरा बिल्कुल नज़दीक का दोस्त अगर उनकी डेथ हो गई तो कुछ दिनों तक मैं डिप्रेस, सैड फीलिंग महसूस करूँगा। लेकिन कुछ दिनों के बाद we we grew over it, we grow over it कि वो वो पीछे रह जाता है और हम अपने ज़िंदगी में उलझ जाते हैं।
ये जो स्टेट है उसके लिए वो जो गम है मेरा, मेरे फ्रेंड को मिस करने का, मेरे फ्रेंड को गंवाने का जो गम है, उसको स्टेट रेमेडी हम देते हैं, जो का कुछ महीनों के लिए, कुछ दिनों के लिए ही दी जाती है। वो मेरा व्यक्तित्व नहीं है, वो टेम्पररी वो फीलिंग स्टेट है। वो टेम्पररी फीलिंग स्टेट के लिए हम स्टेट रेमेडी देते हैं। तो हमें ये भी सोचना पड़ता है दवाइयाँ सिलेक्ट करने में कि हम स्टेट के लिए दवाई दे रहे हैं या फिर टाइप के लिए दवाई दे रहे हैं। उससे फ़र्क क्या पड़ता है बताता हूँ। मैंने कुछ एग्ज़ाम दे दी और उसमें बिल्कुल मैं फेल हो गया और वो एग्ज़ाम काफ़ी इम्पोर्टेंट थी मेरे लिए। जैसे अभी वो जे ई देते हैं या फिर जी आर ई देते हैं या फिर टोफेल देते हैं और उसमें वो काफ़ी मेरे आगे के करियर के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट थी, लेकिन उसमें आ, मुझे जितना चाहिए था उतना सक्सेस नहीं मिला या फिर फेल्योर हुआ मेरा। तो उसके बाद अगर मुझे काफ़ी लो लग रहा है तो उसके लिए कुछ दिनों के लिए I can take remedies like gorse या जेंशियन या फिर और भी कुछ remedies मैं ले सकता हूँ। ये स्टेट हो गई। लेकिन मेरा अगर ऐसा ये है कि नहीं मेरा हो ही नहीं सकता कुछ, मुझे यही नहीं है, तो वो, वो मेरी टाइप हो गई। जैसे हॉर्नबीम मेरी टाइप है, सो अगर हॉर्नबीम लेना है तो डे टू डे इसमें मुझे इतना तकलीफ नहीं होती। जो बड़े प्रोजेक्ट्स है वो करने में मुझे वो हॉर्नबीम तकलीफ देता है। तो वो पे अगर टाइप रेमेडी आप दे रहे हैं तो वो दिन में दो बार तीन बार लिया तो भी चलेगा। लेकिन अगर स्टेट के लिए दे रहे हैं कि मुझे किसी को मैंने किसी की डेथ हो गई है और मुझे काफ़ी रोना आ रहा है, मुझे अनकंट्रोलेबल मेरा ग्रीफ है, फिर वो एक दो बार देने की देने से नहीं होगा, आपको एक एक घंटे बाद, दो दो घंटे बाद वो दवाइयाँ देनी पड़ेगी। सो ये भी निर्भर करेगा उस पर कि आप किस प्रकार से दवाई, किस चीज़ के लिए दवाई दे रहे हो, उसका डोज भी थोड़ा सा उससे बदल जाएगा। यह हो गई तीसरा मार्ग। चौथा मार्ग है प्रायोरिटी। कई बार ऐसे होता है कि काफ़ी अलग अलग सवाल या फिर अलग अलग क्राइसिस, अलग अलग सिचुएशंस लेके लोग आपके पास आते हैं कि मुझे ये भी रिजॉल्व करना है, ये भी रिजॉल्व करना है, ये भी करना है। और हर एक प्रश्न के लिए अलग अलग रहते हैं प्रश्न जिंदगी के। हर एक प्रश्न के लिए आपको तीन तीन चार चार अलग अलग दवाइयाँ सूझती है। फिर आप अगर सोचते हो यार सबके लिए देंगे तो फिर बारह पंद्रह दवाइयाँ हो जाएगी, फिर क्या करें? अगर ऐसी नौबत आ गई तो आई यूज प्रायोरिटी मेथड। मैं वो पेशेंट को ही पूछता हूँ कि इसमें से कौन सी चीज़ आपको सबसे पहले रिजॉल्व करनी है। अगर वो बता सकता है तो अच्छी बात है, फिर उस चीज़ को पहले हम रिजॉल्व करते हैं, वो remedies पहले लेते हैं, उसके बाद दूसरा, फिर तीसरी remedies. उनको अगर नहीं आ रहा है या फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि उनको शायद ये प्रायोरिटी नहीं समझ आएगी, तो एज अ डॉक्टर मैं ही वो प्रायोरिटी सेट करता हूँ। मैं उनको बोलता हूँ कि ये पहले आप इस डर को हम पहले उस पर बात करें, इस पर अभी हम काम करेंगे, ये हो जाने के बाद बाद में इस पर, क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है अभी, अभी ये इंपॉर्टेंट है। सो जो मुझे लगता है तीन चार प्रश्नों में से कि ये प्रश्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस पर हम पहले बात करते हैं और फिर बात के रिजॉल्व करते हैं। तो this is a priority method कि एक एक करके इश्यूज को रिजॉल्व करें।
लेकिन ऐसे हो गया जो काफ़ी हो सकता है कि इन चारों में से कोई भी मेथड आपको इजी ना लगे, तो एक पांचवा मेथड है शूट एट साइट। कोई भी दिखा उसको गोली मार दो। सबसे आसान मेथड है कि जो आपको सामने दिख रहा है, जो फीलिंग आपको स्ट्रांग दिख रही है, जिसको आपको लगता है कि ये फीलिंग निकालनी है, उस फीलिंग को जो भी रेमेडी इंडिकेटेड है वो देते रहिए। थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है ये, जिसको जिगजैग बोलता हूँ कि कई बार थोड़ा सा और समय लगता है, लेकिन अगर कुछ नहीं हुआ तो जो दिख रहा है उसको गोली मार दो। गोली यानी अपनी मीठी वाली गोली। सो जो सामने जो आपको निगेटिव इमोशन दिख रही है उसको गोली मार दो, वो धीरे धीरे आप सब निगेटिव इमोशंस को रिजॉल्व कर पाओगे। सो ये अलग अलग मार्ग है जिन, जिनको देने से हम, जैसे मैंने कहा कि लोगों को दवाई दे सकते हैं। हमने लास्ट टाइम देखा था कब दवाई देनी है, लास्ट सेशन में हमने वो भी डिस्कस किया था कि जब प्रोडक्टिविटी लो हो जाए आपकी किसी इमोशनल भावना के कारण या फिर अपने बिहेवियर के कारण, जब प्रोडक्टिविटी आप अपने फुल कैपेसिटी में यूज़ नहीं कर सकते हो, तब ये दवाई देनी है। और यही बात नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगर मैंने आपके पास एक बच्चा लाया और आपको बोला कि इसको 60% मार्क मिलते हैं, तो क्या आप उसको फ्लावर रेमेडी देके उसके मार्क्स 90% कर सकते हो क्या? कर सकते हो आप? इसके दो आंसर्स हैं, हाँ या ना। हाँ भी और ना भी। हाँ तब जब उसकी कैपेसिटी 90% मार्क्स मिलने की है, लेकिन कुछ कारण से, डर की वजह से, कॉन्फिडेंस की वजह से, या फिर गलतियों की वजह से, या फिर लेजीनेस की वजह से अगर उसको मार्क्स नहीं मिल रहे हैं, तो वो उस पर अगर हम काम करें फ्लावर रेमेडी से या फिर रैशनल थिंकिंग से, तो फिर 60% से हम उसको 90% तक ले जा सकते हैं। इसलिए हाँ, 60% का 90% हो सकता है, लेकिन ना तब जब उसकी कैपेसिटी 60% की है। खरगोश जो है ना, उसको हम शेर नहीं बना सकते और शेर को खरगोश भी नहीं बना सकते। उसकी जो कैपेसिटी है, जो नेचर ने उसको दी है, उस कैपेसिटी को मैक्सिमम यूटिलाइज करने के लिए फ्लावर remedies और रैशनल थिंकिंग यूज हो सकता है। ये बात हमेशा याद रखिए जब भी आप remedies यूज सिलेक्ट करने वाले हो, कि वो उस आदमी में, उसके व्यक्तित्व में नेचुरली वो कैपेसिटी है क्या। अगर मैं आपके पास आ जाऊं और मैं आपको कहूं कि मैंने काफ़ी गाना सीखने की कोशिश की लेकिन वो मुझको समझ में नहीं आ रहा है, मेरे गुरुजी ने कहा कि अरे इनमें सुरों और ताल का बिल्कुल ज्ञान ही नहीं है उनको, यार उनको समझते ही नहीं है, तो उनको जरा दवाई दे दो आप फ्लावर में, ताकि उनको सुर समझ में आ जाए। दे सकोगे आप? नहीं दे सकोगे, क्योंकि मुझे नेचर ने वो दिया ही नहीं है, तो वो कैसे आप फ्लावर रेमेडी से ऐड कर दोगे। लेकिन नेचर ने दिया है, लेकिन फिर भी उसका मैं इस्तेमाल नहीं कर पा रहा हूँ, कुछ ब्लॉक्स है बीच में, शायद वो भावनाओं के रहेंगे, शायद वो बिहेवियर के रहेंगे, उन ब्लॉक्स को दूर करना तो बिल्कुल फ्लावर remedies और रैशनल थिंकिंग से हमें पॉसिबल है। तो फ्लावर remedies तभी देनी है जब capacity maximum, you want to make a full use of your capacities, उसके लिए फ्लावर remedies का यूज है। और वही यूज किया है एक आदमी ने जिनको हम बॉलीवुड के शहंशाह मानते हैं, मिस्टर अमिताभ बच्चन। उनके लिए हमने एक दवाई का जिक्र किया था लास्ट सेशन में। अगर आपने वो लास्ट सेशन ठीक से सुना नहीं है तो फिर से सुनिए वो। हमने एक दवाई का जिक्र किया था जिसकी वजह से आज वो जिस मकान पे है उस मकान पे वो उस दवाई की वजह से पहुंचे हैं, उस दवाई का जो पॉजिटिव स्टेट है उसकी वजह से पहुंचे हैं, उनमें जो डिसिप्लिन है उस डिसिप्लिन की वजह से पहुंचे हैं। हम I I am not going to say the name of the remedy, in fact आप कमेंट्स में लिखिए वो दवाई का नाम, हमने वो बात की थी लास्ट टाइम। उस दवाई को हम नेक्स्ट सेशन में सीखने वाले हैं। ये सीखने की जरूरत ऐसा है क्यों है, क्योंकि दवाइयाँ या फिर ये जो remedies है ये हमेशा निगेटिव ही आ, आपको क्या बोलते हैं ना, निगेटिव ही आपके आ, आपको निगेटिविटी ही देती है, ऐसा नहीं है, वो पॉजिटिविटी भी रहती है। उनके पॉजिटिव स्टेट्स भी है, उनके पॉजिटिव यूज़ भी है, और उसकी वजह से अगर आप किसी रेमेडी के पॉजिटिव स्टेट में हो तो उससे आपका, आपकी ग्रोथ हो जाएगी। अगर आप निगेटिव में हो तो वो ग्रोथ कहीं सिमट जाएगी या फिर अब वो, वो कम हो जाएगी। सो, किसी रेमेडी के पॉजिटिव यूज से आदमी कहाँ पहुँच सकता है, इसका उदाहरण है मिस्टर बच्चन। तो मिस्टर बच्चन की रेमेडी को हम नेक्स्ट टाइम हम बात करेंगे उस, उनके बारे में और उनकी रेमेडी के बारे में, और भी कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें पे, पे बात करेंगे, शायद दो remedies लेंगे, देखते हैं कैसे करना है, जैसे जिस, जिस प्रकार से वो उभर के आता है क्वेश्चंस वैसे करेंगे। काफ़ी सारे क्वेश्चंस गूगल फॉर्म पे भी आए हैं, तो उसका भी एक सेशन करना है। आइडियली मैं इस वीकेंड में करना चाहता था लेकिन वो कुछ कारण हो ना सका, लेकिन बीच में वो मैं वीडियो ऐड कर दूंगा एक गूगल फॉर्म का, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ गए हैं पाँच तारीख तक, तो उनको पहले रिजॉल्व करना है। तो हॉर्नबीम का एक डोज लेता हूँ और आपके गूगल फॉर्म के क्वेश्चंस को भी धीरे धीरे सॉल्व कर देता हूँ। सो नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे मिस्टर अमिताभ बच्चन की रेमेडी के साथ। तब तक सब्सक्राइब कीजिए, वो बेल आइकॉन दबाइए ताकि आपको मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाए। और जैसे लोगों ने कहा 20 मिनट का वीडियो, क्योंकि छोटे वीडियोस, अच्छे वीडियोस, ज़्यादा videos, that is a better way of getting engagement. क्योंकि ज़्यादा कई कुछ लोगों ने मुझे मैसेज करके भी बोला कि अगर एक एक घंटे के वीडियो है तो शायद हमें टाइम नहीं मिल जाता, तो अच्छा है कि बीस बीस तीस मिनट के। तो देखते हैं जिस प्रकार से अगर कभी ऐसे ज़रूरत पड़े कि नहीं एक घंटे के लेने की ज़रूरत है तो उस दिन एक घंटे के ले लेंगे, otherwise twenty to thirty minutes, forty minutes will be the optimum time. Thank you for listening इस सेशन को और आपके सवाल, आपके कमेंट्स, आपकी जो भी इनपुट्स है वो मेरी तरफ भेजते रहिए। Thank you.